कि आपको उतना ही मजा आए है जितना आपको किसी के साथ में आ रहा है न उसे जादा न उसे कब भी अकेले उनने से डर क्यों लगता है इस दर क्यों लगता है कि जब आप अखेले होते हो इतने सारे थोट समारे अंतर आ जाते हैं और जात वो थोट स्नेगेटिव होते हैं यह divisions प्ररॉबल्म है कि आपको खुद के साथ में मजा आएगा केलों के अदर निकल गया एक प्रिलम बाहर नहीं आपके अपने अन्दर ही 1 दुनिया क्या कर रही है? बाहर चीजों को इखटा कर रही है बाहर लोगों के साथ में जुड रही है सब कुछ बाहर कर रही है और सोच रही है कि हमको खुशी मिलने वाली है वहां मिली नहीं सकती Impossible यह कोई भी परसन ब्लाक और वाइट नहीं होता है ब्लाक एंड वाइट होता है उसमें कुछ अच्छाईया भी होती है बुराईया भी होती है तो बाहर आप किसी से भी जुड़ोगे तो वहाँ पर फ्लस भी है, माइनस भी है Problem क्या है? आपको माइनस नहीं चाहिए, सिर्फ प्लस चाहिए वह भार हो नहीं सकता है पर अंदर की दुनिया ऐसी है जहां पर आपका पूरा कंट्रोल है अपने उपर अभी आप अंदर से incomplete feel करते हो और complete होने के लिए किसी के साथ में जुड़ते हो समझ पा रहे हो फार्क? पूरी दुनिया उसके साथ जुड़ रही है एक है आप अपनी खुशी के लिए किसी के साथ में जुड़ो तो अब आपका कंट्रोल उसके हाथ में आ गया एक है पूरी दुनिया आपके साथ में जुड़ गई है आ करके आपके आसपास में, आपकी फैमिली, आपके फ्रेंड ये, उसको पता है कि खुशी का अड़ा है ये खुश होना है तो यहाँ पर जाओ, इस बंदे के साथ में जुड़े रहा हूँ तो क्या होगा, कैसी होगी आपके लाइफ इसका मतलब समझते हो, पूरी दुनिया में लोगों को चाहिए क्या है कुशी ही तो चाहिए, और क्या चाहिए, थोड़ा सा प्यार चाहिए, और क्या चाहिए, बताओ खुद को ऐसा बनाना है, और ये कुछ बहुत बड़ी बात नहीं है इसके मैं आपको कुछ आइडियाज दे सकता हूँ, कि ऐसा कैसे होगा नमबर वान, अपने अंदर की दुनिया में, किसी भी चीज़ को इस दुनिया में, इंपोर्टेंस मन दो उतनी ही दो जितनी हैं, मतलब, लाइफ को लाइटली लेना शुरू कर, हम बहुत जबहाँ स्ट्रॉंगली कुछ अपने बिलीव्स बना लेते हैं, और वहाँ पर जाकर रिपसे पड़े होते हैं उन बिलीव्स की वैसे लड़ाई जगड़े हो रहे होते हैं For example, अगर आपने अफने अंदर माईट में यह पकड लिया कि वेजिटेरियन होना ठीक है, किसी और ने पकड लिया नॉन वेजिटेरियन होना ठीक है, तो दोनों की आपस में नड़ाई होगा है, प्यार मुदबत होगा रड़ाई जगड़ा होगा और आपने क्या पख़ड़ा अपने माइंड में आपकुछ भी नहीं पख़ड़ा है आपने का भाई तुझे नॉन्वेज होना नॉन्वेज हो जा जिसको खानाई खा ले बस मुझे मत खाई हो मुझे छोड़ दियो सिंपल हो गया देखो क्या हुआ एक सीरेस प्राब्लम एक सेकंड में खत्म हो गई मनला सीरेस से सीरेस टॉपिक भी जो दुनिया के लिए बड़े सीरेस हैं सीरेस डिसकॉशन्स हैं सीरेस लड़ाई जगड़े हैं अब कि लिए असी मजाग होना चाहिए अब यह जो मैं बोल रहा हूं यह बाकी की बाहर की दुनिया से पूरा अलग है लेकिन यही तरीका है अंदर की दुनिया को सौट आउट करने का और को तरीका नहीं है अब मुझ से पूछोगे अब किसी ऐसे बंदर से पूछोगे जो अंदर की दुनिया समझता नहीं है वो क्या करेंगा वो स्टैंड लेलेगा लाइफ में स्टैंड लेने का मतलब क्या है आपने पकड़ लिया एक अपने बिलीफ को यहां जी मेरा धर्म है यही सही है अब क्या हुआ आप बाकी सब के अगेंस्ट हो गए आपको अगेंस्ट होने की जरूत है ही हो गए तो मुमें टूट की का स्टाइड आप औरी दुनिया से कट गए If you have not taken any stand हाँ सब कुछ सही है सब कुछ गलत है अब बोलो जी क्या करोगे समझ गए ना बंधना नहीं है लाइफ में कभी में ये बहुत ही एक डीप बात है अगर आप पखड़ पाऊ इस बात को तो ये बात समझ आ रही हैं कैसे पखड़ लेते हैं चीज़ों को ऐसा ही होना चाहिए ये ही होना चाहिए ये नजर है हलकी सी देखने के अगर आप थोड़ा सा नजर को अपनी चेंज कर दो हलकी सी चेंज कर दो तो वो जो सिचुएशन बहुत ज़्यादा आपको सीरिस लग रही है अपनी लाइप में बहुत सीरियस जिसकी वज़से आप देवदास बनने के मूड में हो वह भी आपको कमेडी लगने लग जाएगी आपको किसी के साथ में ब्रेक अब बहुत ज़्यादा परिशान हो अपने आप से बैठ करके पूछो अकेले में अब मैं यह बता रहा हूँ आपको अकेले की दुनिया में जिसको आप लूनलीनेस बोलते हो वहाँ पर आप क्या करते हो जिसकी वज़े से उस लूनलीनेस से आपको डर लगता है और क्या करना चाहिए जिससे कि आपको उसमें मजा आए फर एक्जामपल आपका ब्रेक अब अकेले में बैठे हो एक आप बैठ करके रो रहे हो कि हो चली कई अब मेरा क्या होगा यह होगा और अब मैं क्या करूँ मेरा मूड बहुत खराब है अवे य तो अब करता है क्या चाहिए ऐसे में अराम से बैठ करके लाइट लीए से देखना है सिच्विशन को यह जब मेरा अफेर नहीं था ता मैं खुश था यह दुखी था बहुत खुश था रिलेश्शिप में गया तो क्या हुआ कुछ अच्छा भी हुआ कुछ बुरा भी हु आई है नहीं आई है अगर सब कुछ बहुत अच्छा ही हो रहा होता तो अलग होते ही नहीं तो अब मुझे खुश होना चाहिए दुखी होना चाहिए खुश होना चाहिए बल्कि बहुत खुश होना चाहिए तो कि एक बंदा जिसने कभी आम खाया ही नहीं आम का एक्जाम पल नेता हूं इसने करें हां चलो यह ठीक है जो बंदा कभी किसी जगे पर गया ही ना हो तारीफ बड़ी सुनी है कि सुझलिंड ऐसा है वैसा है यह हो है समझ गया ना इमाजिनेश बंजाते हैं मूवीज में भी सब सुझलिंड देखा है यह जो कभी गया ही ना हूँ तो इसके अंतर तो डिजायर रहेगा सुझलिंड जाने का यह इसकी वेसे दुख होगा या बागी सब चले गुए मैं नहीं हुआ इसको ध्याम से समझे ना मैं कनेक कर रहा हूं मतलब सुजलेंट जाने का डिजायर था अंदर से कही ना कहीं तो अगर वो डिजायर रहता तो मजा नहीं आता लाइफ में अब क्या हुआ आपने सुजलेंट जा करके देख लिया कि वहाँ पर कुछ नहीं पड़ा और आप वापिस अपने घर पे आ गए अब आप जादा पीसफुल होए यह पहले जादा पीसफुल थे अब तो जादा होना चाहिए इसा भी रहा सुझेलेट में बढ़िया रहा बेकार रहा वह एक अलब टॉपिक है वहाँ पर आप गए थे हासी मजात में उड़ा दूगे अलके भुल के तरीके से अब क्या गर रहे हो अन्य से सरी मेमरीज को नहीं पकड रहे हूँ अच्छा हो गया बच गया मैं इस रिलेशनिशिप से नहीं तो जिंदगी बर मुझे तुझ दिलंड में ही रहना पड़ता हूँ अब मैं और जग किया पता finally may decision no Simla He B markers kisie saat ne janai nahi ये वाइ nut किसी से जड़ना ही नहीं इंए चादी करती देख क्री क्या क्यों करने कि यह किना में लिखा है वो सकते आपको समाजी नाए लेकिन बोलूगा सच वह अप मेरी आखों में देख सेकते जूट नहीं बोल रहा हूं अपकी तरीफ ही हो रही है बुरही नहीं हो रही है तब तो आप बड़ी जल्दी माल लेते हो और रियाक कर जाते हो लेकिन अगर कोई आपकी तरीस करता है छोटी बोड़ी तरीफ नहीं बड़ी तरीक करता है तो बोलों नहीं नहीं मैं करता है मैं क्या बोल रहा हूं मैं आपको कहूंगा कि यार आप तो बड़े गई गुज़रे आदमियों आपको तो नर्क मिलेगा मांजाओं जरूर इस बंदे को पता होगा इसके पास में यप अषिक रहा है जो मुझे नई पता है कौided कौनसे मेरे करन है मुझे क्या करणा बढ़ेगा किस गाय भाहस की योपर क्या करना पढ़ेगा बताओ मुझे मुझे नर्क नहीं चाहिए अच्छा नर्ख में क्या होता है मैं बता दूगा यह होता है ने को यह है बस तेरी अवकात ही यह है दो पोड़ी के इंसान आप मान जाओगे और मेरे इसाब से चलने लग जाओगे अगर मैं आपको बोलता हूँ सच गेरेंटिट नहीं मानोगे मुझे पता है कोई नहीं मानेगा वो क्या है कि आप भगवान हो यह बात हसम होगी नहीं मैं भगवान कैसे मैं तो गलतियों का पुतला हूँ मैं तो गलतियों की पुतली हूँ मैं तो गई गुजरी हूँ मैंने सच है चाहे आप इस बात को जानो या ना जानो मानो या ना मानो You are the infinite You are the infinite source of happiness आपको खुश होने के लिए किसी की भी जरुवत नहीं है आप खुश हो आप खुशी का source हो You are happiness जब भी आप दुखी होते हो तो आप अपने को कुछ और समझ लेते हो अब फिर दुखी होते हो समझ में कमी है हो कुछ और समझ कुछ और रखा है जैसे हो यह body लेकिन अपने आपको shirt समझ लो अब इस shirt के ओपर किसी ने इंक ठैकी तो आप दुखी हो जाओगे अब दुखी हो जाओगे इस shirt के बारे में कोई अच्छा बोलेगा तो आप खुश हो जाओगे लेकिन आपको यह समझ आए मैं shirt नहीं हूँ तो shirt फटती है फटते रहती है रहे इसके बारे में को अच्छा बोलता है बोले बुरा बोलता है बोले I'm not the shirt shirt की बात हो रहे है मेरी बात नहीं हो रहे है तो उन्हों आप फटत समझ आ रहा है जो आप actual में हो अगर वो आप समझ जाओ जो समझ नहीं कोई बहुत बड़ी बात नहीं है It is very easy to understand उसके लिए मेरा एक और चैनल है संदीप महिश्वरी Spirituality के नाम से वहाँ पर जा सकते हो टीपली चीजों को समझ सकते हो यह मैं बात करूँ Permanent Solution का एक है Temporary Solution आपका mood अच्छा नहीं है mood अच्छा कैसे होगा मेरे सेशन देखो mood अच्छा हो जाएगा उसके बाद में क्या होगा कुछ दिर बाद फिर mood खराब हो जाएगा यह है Temporary Solution यह भी जरूरी है यह अगर कोई इंसान बिमार है तो उसको गोली देनी ही पड़ेगी ना तो यह गोली के जैसा है Permanent Solution क्या है आपको समझ आ जाएए मैं हूँ कौन देन आपके अंदर इं ग्रैंडनेस आ जाएगी देन आप छोटी मूटी बाते करोगे ही नहीं छोटी मूटी बातों का आपके उपरसवर होगा ही नहीं यह जो sense of loneliness है आपके अंदर इसको अगर जड़ से पुरी तरह से उखार देना है तो वो क्या है कि आपकेले में भी अकेले नहीं हो अकेले में आप खुद के साथ हो और आप क्या हो You are not different from this creation You are this creation You are everything Everything is in you यह बात नहीं समझा रही ना आप इस universe में नहीं हो इस universe में एक छोटा सा dot नहीं हो यह पूरा universe आप में है पर यह देखने के लिए सिंपल एक नजर चाहिए पहले जो हमारे दिमाग में जो unlimited thoughts चल रहे है न वो चलने कुछ देर के लिए बंद हो हम टिक करके एक जगे पर बैठे और फिर देखे reality क्या